हेलो, America से आपका स्वागत है।
हम लोग जा रहे हैं एक road trip पे, जो दस दिन का road trip है, जिसमें हम America के पांच state को कवर करेंगे और बहुत सारे नेशनल पार्क देखेंगे। तो ये हमारी गाड़ी है, इलेक्ट्रिक गाड़ी है ये टेस्ला, जिसमें हम लोग अपना सामान रख रहे हैं सारा, खाने पीने का भी साथ में लेके जाने वाला भी। तो काफ़ी लंबा, काफ़ी लंबी ड्राइव है, बहुत लंबा जाना है हमें। सबसे पहले हम लोग जाएंगे लॉस एंजलिस, फिर Las Vegas, Utah, Montana, Yellowstone, काफ़ी सारी चीज़ें कवर करेंगे, जिसका धीरे धीरे मुझे भी पता चलेगा और मैं आपको बताती रहूँगी। इस कार के आगे भी डिक्की है और पीछे भी डिक्की है। तो ये बिजली से चलने वाली गाड़ी है, तो अच्छी बात है, यहाँ पर ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। तो ये हम आ गए हैं रोड पे, फ्री वे पे हैं हम लोग, और यहाँ पे आप देखिए पहाड़ी पहाड़ नज़र आ रहे हैं। America में आप लोग जैसे घर से निकल के फ्री वे पे आते हैं तो ऑलमोस्ट पहाड़ शुरू हो जाते हैं, क्योंकि पहाड़ ही पहाड़ हैं California में, और बहुत सुंदर व्यू नज़र आता है। बहुत लंबी ड्राइव है, बहुत लंबी ड्राइव है, कम से कम एक दिन में 400 माइल है यहाँ पे चलता, यानी कि साढ़े पाँच सौ किलोमीटर आप लगा लीजिए एक दिन में कवर करना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से लॉस एंजलिस पहुँचेंगे, उसके बाद हम लोग सेकंड डे हम लोग दूसरी जगह जाएंगे। तो हम लोग यहाँ पे रुके हैं कम से कम दो सौ सवा दो सौ किलोमीटर चलने के बाद। यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट है टेस्ला के, तो हम लोग यहाँ पे रुके हैं। चलो थोड़ा सा हम टांगे भी सीधी कर लेंगे कि 200 किलोमीटर बैठे हुए चले आए हैं। और यहाँ पे एक रेस्टोरेंट वगैरह भी है, थोड़ा जिसको जाना होगा कहीं खा पी लेगा, तो इसलिए यहाँ पे रुके हुए हैं थोड़ा सा। ये देखिए, ये है टेस्ला कंपनी वालों ने जगह जगह चार्जिंग पॉइंट लगा रखे हैं। तो एक्चुअली ये लोग पर्यावरण को बढ़ावा दे रहे हैं, पेट्रोल डीजल ना यूज़ करके इलेक्ट्रॉनिक्स कार यूज़ करें, ताकि आ, हवा में जो प्रदूषण फैलता है डीजल और पेट्रोल से वो ना हो।
मैं हूँ इस समय लॉस एंजलिस में और हम लोग यहाँ एक एयरबीएनबी में ठहरे हुए हैं। ये देखिए सामने मेरे। तो अब हम जाएंगे आगे एक आइलैंड पे, तो वहाँ पे हम लोग फिर मैं जो वीडियो बनाऊँगी आपको ज़रूर दिखाऊँगी, तो आप बने रहे मेरे साथ। Thank you.